Hello everyone, आज हम देखेंगे class 12 का exercise 11C, 11C, जिसमें हम देखेंगे application of derivatives, और application of derivatives में यह जो हमारा solution होगा, यह R.S. अगरवाल बुक का solution होगा, इस lecture में हम application of derivatives, यानि exercise 11C का question number 3, question number 3 से continue करेंगे, previous lecture में हमने इसका previous exercise, इसका previous questions और इसका introduction पार्ट किया हुआ है, जिसका link हमारे decision box में available है, या फिर उसका जो video है, वो हमारे playlist में भी available है, तो आप previous video को हमारे playlist के तुरू, या फिर जो decision box में link दिये हुए है, आप उसके तुरू जाके देख सकते हैं, आप एक बार previous questions को solve करें, ह वो सारे previous वीडियो दिखने के बाद clear हो जाए और उस base पे जब आप इस questions को कर रहे हैं तो आपको काफी easy तरीके से समझ मैं है इसलिए आप एक बाद previous वीडियो को जरूर वाच करें स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को 11c का जो question number 3 है आप पहले questions को देखे कह क्या रहा है questions की language को समझ जिए questions आप से बोला दार है verify Rawls theorem for each of the flowing functions इस functions पर आपको क्या करना है रॉल्स theorem को आपको verify करना है simple बात है और previous में one और two जो questions से उस पर भी हमने वही किया था कि Rawls theorem को क्या करना है verify करना है verify करने से पहले आपको तीन conditions होते हैं जो तीनो condition का जिक्र जो है हमने introduction पार्ट में किया हुआ है आप पहले उस वीडियो को देखें ताकि आपको यह पता चलता है condition को कैसे define करते हैं आखिर condition होता क्या है तब उसके बाद इसको देखेंगे तो आपको काफी अच्छे तरीके समझ में आएगा वैसे हम इसमें थोला सा condition बतर तीनो condition apply करेंगे तो आपको समझ में भी आना चाहिए तो आप देखें पहले solution में क्या करेंगे solution में लिखेंगे given function fx जो आपके पास function है fx वो क्या है x square minus 5x plus 6 in 2 3 ठीक है close interval के साथ 2 3 यही है आपके पास questions function अब यहाँ पे लिखेंगे क्या कि आपको पता है fx is a polynomial is a polynomial यहाँ पे नंबर फर्स्ट लिख देते हैं चोंकि तीन क्रेटरिया होता है न तो फर्स्ट क्रेटरिया f is a polynomial function function which is continuous continuous always which is continuous always जब आपके पास fx is a polynomial है यह तो आप देखी सकते हैं कि fx जो function है वो आपके पास polynomial है x square minus 5x plus 6 के format में है polynomial होए ही नहीं आपका trigger है नहीं inverse trigger है polynomial है तो polynomial function है तो which is continuous always है हम ऐसा क्या होता है continuous होता है शाथ में जब यह continuous है तो यहाँ पर क्या लिशकते है fx equal to x square minus 5x plus 6 is continuous continuous ठीक है first number हम दिखा दिए कि यह continuous है जब polynomial है तो always continuous होता है polynomial तो यह आपका क्या हो गया always continuous होता है तो यह continuous हो गया number second number second में क्या करते है कि यहाँ पर fx equal to x square minus 5x plus 6 आपका जो function है तो यहाँ भी क्या करते है गिव इन फानाइट वैलू in 2 and 3 यदि आप यहाँ पर इसके जग़ों पर 2 put करें x के जग़ों पर 3 put करें तो यह आपका dx तो आपका क्या हो जाएगा dy by dx जब निकाले के तो x square का differentiation x के respect में क्या होता है 2x होता है और 5x का differentiation 5 common dx dx cancel यानि 5 हो जाएगा और किसी भी constant का कितना होता है 0 तो यह आपका जो क्या हो जाएगा f dash x exist f dash x 2 minus 2x minus 5 तो अभी हाँ पर क्या लिख सकते हैं दिस फंशन इस इस फंशन इस डिफ्रेंशीएबल तो f x equal to x square minus 5 x plus 6 छेके आपके पास जो फंशन दिया हो था f x equal to x square minus 5 x plus 6 इसका differentiable तो है ही f dash x जब आप निकालेंगे तो f dash x इसका क्या हो जाएगा x square का निकालेंगे 2 x और यहाँ पर minus हो तो minus 5 x का कितना हो जाएगा 5 constant है बाहर dx by dx यह नि 5 तो यह differentiable भी है number 3 यह दि हम देखें तो number 3 अब number 3 में क्या करेंगे value put करेंगे पहले function लिख लेते हैं f x equal to क्या है x square minus 5 x plus 6 यानि कि जब 2 रखेंगे x के अपर तो यह क्या हो जाएगा 2 square minus 5 into 2 plus 6 यानि f 2 equal to 4 minus 10 plus 6 यानि f 2 equal to क्या हो जाएगा 10 minus 10 0 first case देखें second देख लेते हैं if जब 3 रखेंगे तो क्या हो जाएगा 3 का square minus 5 into 3 plus 6 यानि कि यह कितना हो जाएगा f 3 equal to 3 का square 9 minus 15 plus 6 यानि f 3 equal to 15 minus 15 यानि कि 0 अब यहाँ पर यदि आप ध्यान दें तो f 2 equal to f 3 है यानि कि f equal to f b है f equal to f b है तो तीन condition थे पहला condition था कि हम चेक करें कि यह continuous है या नहीं है दूसरा आपका था कि आप चेक किजिए कि यह differentiable है या नहीं है और तिसरा condition था कि f equal to f b होना चाहिए तीनो condition हमारा apply होता है एक बार फिर से समझाते हैं फर्स्ट आपके पास f x is a polynomial function which is continuous always जब polynomial function है तो आपका 2 और 3 पे हमेशा यह क्या होगा आपका continuous तो होगा ही second यादी देखें तो f x equal to x square minus 5 x plus 6 आपका जो function था इस function में आपका finite value देगा यह जब आप 2 और 3 से निकाले हैं तो finite value देगा यानि कि जब यहाँ पे f dash x निकालेंगे तो f dash x क्या हो जाएगा आपका f dash x हो जाएगा x square का differentiation 2 x और 5 x का कितना हो जाएगा 5 तो इसका differentiable भी है differentiation निकल गया है तो यहाँ पे this function is differentiable to f x equal to x square minus 5 x plus 6 second differentiable हो गया third आपके पास क्या है f x equal to x square minus 5 x plus 6 यानि कि जब f x function 2 रखेंगे x के पे 2 रखेंगे तो क्या हो जाएगा 2 का square minus 5 into 2 plus 6 यानि f2 equal to 4 minus 10 plus 6 f2 पे इसका value 0 फिर यहाँ पे आप 3 जब रखेंगे तो 3 का square minus 5 x plus 6 यानि कि यह भी 0 f2 equal to f3 दोनों का value 0 0 तो equal होगा यानि f equal to fb अब हम यह check कर चुके हैं कि यह जो हमारा function है यह Rawls theorem के तीनों case को apply होता है तो फिर हमें verify करना है पहले इतने part को note करें फिर verify करते हैं अब इस function को हमें verify करना है तो पहले verify करना है हमने तो तीनों case देख लिया थोड़ा सा language लिख लेते हैं यहाँ पर लिखें कि clearly clearly all the clearly all the conditions are satisfied satisfied then the exist a real number and this is so this so that function is Rawls theorem ठीक है जब हमने यह satisfied करा दिया कि जो हमारे पास above जो इसके पहले हमने जो किया हुआ है तीन क्रेटरिया वो आपका Rawls theorem है तो अब इसको क्या करना है verify करना है अब verify करने के लिए आप यादर करें कि सबसे पहले f dash x जो था मेरे पास वो कितना आया था या फिर कितना क्या था अभी भी आप निकाल सकते x square का 2x और 5x का 5 होगा यदि यहाँ पर x के जब पर c बोलें f dash c बोलें तो f dash c कितना हो जाएगा 2c minus 5 हो जाएगा ठीक है यानि कि c equal to 5 by 2 का मतलब 5 by 2 का मतलब half 2.5 अब आप देखें कि 2.5 आपका कहां से कहां बिलोंग करता है तो 2.5 जो है वो आपका बिलोंग करेगा 2 से 3 के बीच में यानि 2.5 दो से जादा होगा और 3 से कम होगा तो 2 से 3 से तो अब यहाँ पर क्या लिखेंगे verified verified ठीक है एक ब है क्या clearly इसके पहले हमने जो यहाँ पर sort out किया था इसके पहले वहाँ पर लिखना चाहिए था बट मेरे पास जगर नहीं था इसलिए हमने language लिखा हुआ है यहाँ पर लिखा हुआ है यह आपका function क्या रॉल्स theorem है जब यह रॉल्स theorem है तो इसको में क्या करना है इसको में verify करना है verify करने क्या कि है कि f' x equal to 2 x minus 5 होगा अब जहाँ x है वहाँ पर c किये है यानि 2 c minus 5 तो let f' c equal to 0 f' c को 0 कर लिए यानि 2 c minus 5 equal to 0 2 c equal to 5 c equal to 5 by 2 5 by 2 means 2.5 और 2.5 आपका कहा से कहा 2.5 belong 2 से 3 के बीच में यही हमें proof करना था आपका verify हो गया अब आप इसको एक बार note down कर लें